Celsius को Fahrenheit में कन्वर्ट करने के लिए हम इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे और Fahrenheit को Celsius में कन्वर्ट करने के लिए हम इस वाले फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे। ह्यूमन बॉडी का temperature 37 डिग्री Celsius होता है, लेकिन ये कितने डिग्री Fahrenheit होगा? चलिए सॉल्व करते हैं। हम 37 को C की जगह पर पुट करेंगे, जो कि होगा 37 times nine over five plus thirty two. Thirty seven को 9 से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास आएगा 333 over five plus thirty two. 333 को 5 से डिवाइड करने पर हमारे पास आएगा 66.6 प्लस 32 और इसे ऐड करने पर हमारे पास आएगा F equals to ninety eight point six। इस तरह से 37 डिग्री Celsius 98.6 डिग्री Fahrenheit के इक्वल है। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। अब जैसा कि हम जानते हैं कि पानी का फ्रीजिंग पॉइंट 0 डिग्री Celsius है, चलिए इसे Fahrenheit में बदलते हैं। हम 0 को C की जगह पर पुट करेंगे। C की जगह पर 0 पुट करने पर हमारे पास आएगा F equals zero times nine over five plus thirty two. Zero को नाइन ओवर फाइव से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास आएगा 0 प्लस थर्टी टू और हमारे पास आएगा F is equals to thirty two. इस तरह से 0 degree Celsius 32 degree Fahrenheit के इक्वल है। चलिए अब Fahrenheit को Celsius में कन्वर्ट करते हैं। 212 डिग्री Fahrenheit पानी का बॉइलिंग पॉइंट है। चलिए इसे Celsius में कन्वर्ट करते हैं। Fahrenheit में temperature से हम 32 को माइनस करते हैं, इसे हम 9 से डिवाइड करते हैं और 5 से मल्टीप्लाई करते हैं। ये temperature को Fahrenheit से Celsius में बदलने का फॉर्मूला है। हम 212 को F की जगह पर पुट करेंगे, जो कि होगा 212 minus thirty two over nine multiplied by five. 212 से 32 को माइनस करने पर हमारे पास आएगा 180 over nine multiplied by five. 180 को 9 से डिवाइड करने पर हमारे पास आएगा 20 टाइम्स 5 और 20 को 5 से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास आएगा C इक्वल्स 100। इस तरह से 212 डिग्री Fahrenheit 100 डिग्री Celsius के इक्वल है। आपको और किन टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए comment section में ज़रूर बताइएगा। और आपको अगर ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए इस channel को Subscribe कर देना।